इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं swing trading. आखिर swing trading होता क्या है, किस तरीके से आपको swing trading करना होता है, किस तरीके से उसमें पैसे बनते हैं, ये सारी चीजें मैं बताऊंगा आपको। सबसे पहले swing trading होता क्या है, कहां-कहां पे आप swing trading कर सकते हो, कितने टाइम के लिए आप swing trading कर सकते हो एंड कितना टाइम आपको इसमें देना पड़ेगा, ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिएगा, तभी आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। दोस्तों इस सीरीज में आपने काफी कुछ सीखा है, बट अगर आपने पुराना वीडियोस जाके नहीं देखे हो, आप इस कोर्स से पुराना वीडियो आप नहीं देखे हो, बीच से आप देख रहे हो, तो बिल्कुल चीजें समझ में नहीं आएंगी। तो आप जाके उसको सबसे पहले एक बार रिवाइज कर लेना एंड then इस वीडियो को वॉच करना, तब आपको ज्यादा अच्छे से क्लियर होगी। क्योंकि देखो मैं चाहता हूं ना कि आप अगर मेरे से जुड़ रहे हो तो आप ए टू जेड चीजों को जानो, यानी कि बेसिक से लेके एडवांस तक हम लोग जाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले बेसिक्स क्लियर करने पड़ेंगे एंड उसके बाद आपको एडवांस की तरफ धीरे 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 बढ़ना है। चलो गाइस तो आगे बढ़ते हैं। Swing trading होता क्या है, आखिर किस तरीके से लोग इसमें पैसे बनाते हैं। तो दोस्तों एकदम आसान भाषा में बताऊं आपको तो swing trading में आपका जो पैसा है वो रोटेट होते रहता है। सपोज करो किसी भी कंपनी में आपने पैसे लगाए हैं तो एक वीक से लेकर के एक मंथ दो मंथ तक आपको उसमें रखने होते हैं वो पैसे, एंड उसके बाद जैसे ही आपको प्रॉफिट मिला आप वहां पे उसको निकाल लेते हो एंड then उस पैसे को दोबारा कहीं इन्वेस्ट कर देते हो, यानी कि पैसे को आप रोटेट करते रह रहे हो। तो इसमें खास चीज क्या है कि आपको बहुत लंबे समय तक एक स्टॉक में इन्वेस्ट करके नहीं रखना पड़ेगा। आप उसमें प्रॉफिट लिए और दूसरे में इन्वेस्ट कर दिए, उसमें से प्रॉफिट लिए फिर तीसरे में इन्वेस्ट कर दिए, तो इस तरीके से ये साइकिल चलते रहता है। इसी को हम लोग नॉर्मल एकदम आसान भाषा में बोलते हैं swing trading. Swing trading दो प्रकार का होता है। पहला होता है इक्विटी के अंदर swing trading आप कर रहे हो, दूसरा होता है ऑप्शंस ट्रेडिंग के अंदर जो स्विंग करते हो वो भी होता है। तो वो चीजें मैं आगे बताऊंगा। पहले मैं जो बेसिक बता रहा हूँ इक्विटी के अंदर किस तरीके से आपको ट्रेड करना होता है एंड किस तरीके से लंबे समय वेट ना करके छोटे समय में आप आराम से उसको प्रॉफिट ले सकते हो, वो होता है आपका swing trading. तो अब आप ये चीज जान गए कि swing trading होता क्या है एंड इसमें कितना समय लगने वाला है वो मैं आपको बताता हूं। इसमें आपको समय लगने वाला है एक वीक से लेकर के वन मंथ, टू मंथ, आप थ्री मंथ तक अप्रॉक्स अप्रॉक्स जा सकते हो। बट एक चीज ध्यान देना कि आपको इसमें प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा। अगर किसी भी स्टॉक में आपने इन्वेस्ट किया है, अपनी एनालिसिस के माध्यम से आपने उसमें इन्वेस्ट किया है, तो आपको टाइम टू टाइम अपडेट रहना पड़ेगा, यानी कि चीजें देखनी पड़ेंगी। जो भी स्टॉक आपने परचेस किया है उसको देखना पड़ेगा, टारगेट मिला नहीं मिला, क्या चल रहा है मार्केट में, किस तरीके से वो परफॉर्म कर रहा है, ये सारी चीजें आपको ट्रैक करना पड़ेगा। तो इसमें थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा। जैसे सपोज आप जॉब करते हो तो आप ऑफिस से घर आओ तो अपना एक से दो घंटे आप एनालाइज कर लो कि हाँ ये ऐसे मूव कर रहा है तो ऐसे हमको इतने दिन में टारगेट मिल सकता है या फिर इतना टारगेट मेरे लिए सफिशियंट है तो मैं अगले दिन इसको सेल कर दूंगा। तो वो एनालिसिस आपको करना पड़ेगा। swing trading में अच्छी चीज ये है कि आपको पैसे यहाँ पे बहुत देर तक होल्ड नहीं करने पड़ते हैं, वो पैसे आप रोटेट करते रहोगे एक स्टॉक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में, इस तरीके से चलता रहेगा। और दूसरी चीज है, आप इसमें आपको ट्रैकिंग करनी पड़ेगी अपनी शेयर की, तो ये दूसरी चीज हो गई। थर्ड टाइप आपको मैं बताने वाला हूं किस तरीके से आप शेयर को देख सकते हो, किस तरीके से उसको फिल्टर कर सकते हो कि ये ऊपर जाएगा या फिर नहीं जाएगा, या फिर किस तरीके से उसमें पोजीशन बना सकते हो आप, किस तरीके से उसको ट्रैक डाउन कर सकते हो आप, तो वो मैं आपको चार्ट के ऊपर ले चल के बताऊंगा। तो चलिए अपने चार्ट के ऊपर देखते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं। हम स्क्रीन पे आपको दो तीन स्टॉक दिखाएंगे जिसमें आपको मैं बेसिक चीजें मैं बताऊंगा किस तरीके से आपको फिल्टर करना होता है, किस तरीके से आपको नॉर्मल देखना होता है swing trading के लिए। तो वो मैं कुछ छोटी-छोटी चीजें मैं बताऊंगा। ये एडवांस नहीं है, ये बस एक एग्जांपल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, इसको आप बिल्कुल भी ट्राई मत करिएगा एंड इसमें इन्वेस्टमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ मैं एजुकेशन के लिए बता रहा हूँ, ये रिकमेंडेशन नहीं होगा, तो आप इसको लर्निंग के लिए बस देखिएगा इसको एंड सीखने का प्रयास करिएगा। तो चलिए अपने स्क्रीन पे आ जाते हैं। स्क्रीन पे आप देख रहे हो एचडीएफसी का यहाँ पे शेयर मैंने लगा रखा है। एचडीएफसी का फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे आपको यहाँ पे ये चार्ट दिख रही है। तो अब आपको करना क्या है, आपको swing trading करना है। तो swing trading के लिए आपको क्या करना होता है कि थोड़ा सा टाइम फ्रेम ज्यादा देखना होता है। जैसे मान के चलो वन डे टाइम फ्रेम देखोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा एंड उसके ऊपर जितना आप जाओगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। तो सबसे पहले वन डे टाइम फ्रेम पे हम लोग आ जाते हैं। वन डे टाइम फ्रेम पे आपको यहाँ पे क्या नजर आ रहा है, वन डे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे कहीं ना कहीं आप देखोगे तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से फॉल किया हुआ है एंड यहाँ पे ये गिरते हुए नजर आ रहा है। आप देखो यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ आपके लिए। ये देखो पहली कैंडल, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, यहाँ देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसने फॉल कर दिया है। अब आपको इसमें फाइंड करना है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो वन वीक के टाइम फ्रेम पे हम आ जाते हैं। वन वीक पे ज्यादा कैंडल दिखेंगी एंड सपोर्ट और रेजिस्टेंस आराम से हम लोग इसमें ड्रॉ कर पाएंगे। चलिए तो यहाँ पे मैं एक सपोर्ट आपको बना के दिखाता हूँ। ये आपका एरिया है, यहाँ पे बार बार कैंडल आई है एंड यहाँ पे रिवर्स हुई है, तो ये सपोर्ट हो जाएगा। इसका मैं कलर ग्रीन कर देता हूँ जिससे कि आपको पता रहे कि सपोर्ट जो है वो ग्रीन है एंड रेजिस्टेंस आपका रेड कलर से होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिक है, आप यहाँ पे अपने हिसाब से भी कलर रख सकते हो, जरूरी नहीं है रेड और ये ग्रीन रखो, आप जो चाहे वो कलर रख सकते हो। अभी आप देख रहे हो वन वीक के टाइम फ्रेम पे, वन वीक में आपको क्या नजर आ रहा है। वन वीक में अगर आप देखो यहाँ पे तो वन वीक में आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पे मार्केट बार बार इसी में कहीं ना कहीं कंसोलिडेट कर रहा है, इसी एरिया में कहीं ना कहीं कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो ये एरिया कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट जोन है, ये पूरा का पूरा एक इंपॉर्टेंट जोन है इस तरीके से। तो ये जोन में आपको क्या करना है, थोड़ा सा अपनी एनालिसिस के माध्यम से इसको देखना है कि क्या आपको यहाँ पे अच्छा ट्रेड मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है, यानी कि swing trading आप इसमें कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, तो वो मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहले चीज, आप यहाँ पे रेजिस्टेंस और सपोर्ट आपने ड्रॉ कर लिया जो कि बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से है, वन वीक के टाइम फ्रेम पे। अब आप आ जाओगे वन डे के टाइम फ्रेम पे, वन डे के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे आ जाओगे तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे दिख रहा है आपको ये वाला एरिया जो है, यहाँ पे भी कैंडल बार बार इस जगह पे आई है, ठीक है, इस जगह पे बार बार आई है, तो ये भी एरिया आपका एक सपोर्ट हो जाएगा। एंड देखो कहाँ से बार बार आई है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे पूरा सपोर्ट लिया है, यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे, एंड यहाँ पे भी सपोर्ट लेके फिर रिजेक्ट हुआ था, एंड यहाँ पे ये जोन बना दिया था इस जगह पे, एंड उसके बाद यहाँ पे फिर सपोर्ट लेकर के फिर आगे ये बढ़ गया। अब यहाँ पे फिर से एक सपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहा है इस जगह पे आप देखोगे तो, एंड ये सपोर्ट अगर लेता है तो आपको एक अच्छा टारगेट मिल सकता है ऊपर के साइड में। ऊपर साइड का टारगेट क्या होना चाहिए, देखो जितनी बार भी यहाँ पे सपोर्ट लिया है उतनी बार ये कैंडल यहाँ तक आई है, ठीक है, इस जगह तक आई है, यानी कि इस जगह पे भी मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है, इस जगह पे भी मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ कि इसके ऊपर जब निकलेगा तब कहीं हम कहीं हम लोगों का एक अच्छा टारगेट मिलेगा। तो यहाँ पे देखो, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ जिससे कि आपको अच्छे से दिख पाए यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो ये वाला जो एरिया है ना, इसको मैं थोड़ा सा हटा देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, अच्छा लगेगा देखने में आपको। यहाँ पे देखो अभी के लिए आपका सपोर्ट ये है, रेजिस्टेंस ये है। रेजिस्टेंस ब्रेक करके ऊपर जब ये क्लोज करता है तो कहीं ना कहीं आपको एक डिसेंट सा टारगेट मिलेगा, यानी कि अगर आपको यहाँ पे मौका मिले इस जगह पे तो आप यहाँ पे टारगेट, ये यहाँ तक का टारगेट एंड इसके ऊपर का भी टारगेट रख सकते हो, यानी कि अगला टारगेट आपका यहाँ पे ऊपर साइड में ये वाला एरिया होना चाहिए, यानी कि 1560 के आसपास का आपका टारगेट होना चाहिए जब यहाँ पे ये क्लोज करेगा। क्लोज करने के बाद यहाँ पे कहीं ना कहीं इतना स्विंग के लिए आपके लिए बेहतरीन टारगेट मिलेगा एंड सो ऑन आपका टारगेट और ऊपर का हो सकता है। यहाँ पे दूसरा टारगेट आपका ये एरिया होना चाहिए, तीसरा आपका ये एरिया, चौथा आपका ये एरिया, पांचवा आपका ये एरिया। तो ये मैं आगे आपको बताऊंगा किस तरीके से आप टारगेट भी ट्रेल कर सकते हो, बट स्विंग में आपको टारगेट ट्रेल नहीं करना होता है। आप बेसिकली अपना कुछ पॉइंट, कुछ हिस्सा आप बुक कर लो वहां पे, जिससे कि आपका जो प्रॉफिट है निकल जाए एंड आप उस पैसे को दूसरे शेयर में लगा पाओ, जिसमें आप एनालिसिस करके रखे हो कि चलो इसका प्रॉफिट जब आ जाएगा मेरा तो मैं इसको निकाल करके इसमें लगाऊंगा, इसमें अच्छी एंट्री मिल रही है, एंड उसके बाद उसमें ही प्रॉफिट निकल गया तो फिर तीसरे में, इस तरीके से वो पैसे आपको रोटेट करने पड़ते हैं swing trading में। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, लंबे समय के लिए नहीं होता है ये, बहुत लंबे समय तक के लिए नहीं होता है। टारगेट मिला, आप बुक किए, दूसरे शेयर में वो पैसे डाल दिए। अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, दूसरा शेयर यहाँ पे पकड़ता हूँ, कोई भी, सपोज मैं यहाँ पे रिलायंस को देखता हूँ, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज यहाँ पे है, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्री को मैं यहाँ पे देखूंगा तो यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ सबसे पहले ड्राइंग्स को, एंड यहाँ पे हम लोग वन वीक के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे नॉर्मल नॉर्मल, जिससे कि थोड़े से कैंडल्स भी थोड़े ज़्यादा दिखेंगे एंड आपको समझ में भी अच्छे से आएगा। तो यहाँ पे आप देखो तो इस जगह पे रिलायंस में क्या हो रहा था, इस जगह पे कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस बना हुआ था पहले। इस जगह पे जब भी कैंडल आई थी, जब भी इस जगह पे कैंडल आती थी, इस जगह पे आप देखो तो नीचे चली जाती थी, इस जगह पे आती थी नीचे चली जाती थी, यहाँ पे आई फिर से नीचे चली गई। तो ये कहीं ना कहीं ये एरिया रेजिस्टेंस था। अभी के लिए ये एरिया क्या हो गया है, सपोर्ट हो गया है। तो इसका मैं कलर ग्रीन कर देता हूँ, अभी के हिसाब से ये ग्रीन कलर में होना चाहिए हम लोग का सपोर्ट है, क्योंकि इसके ऊपर कैंडल चल रही है तो जाहिर सी बात है जब भी, भी मार्केट ऊपर है तो नीचे वाली लाइन सपोर्ट हो जाएगी, अगर मार्केट नीचे है तो ऊपर वाली लाइन रेजिस्टेंस हो जाएगी, ये आपको पता होगा। अब यहाँ पे देखो इस जगह पे कहीं ना कहीं रिलायंस अभी वीक के टाइम फ्रेम पे कहीं ना कहीं नीचे आनी चाहिए। यहाँ पे अप्रॉक्स अप्रॉक्स 2565, यानी कि यहाँ तक का एक टारगेट हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो अब हम लोग इसको में क्या करेंगे, आ, इसमें रेजिस्टेंस भी बना लेते हैं, ये एरिया रेजिस्टेंस रहेगा, इसका कलर मैं रेड कर देता हूँ। चलो एक हम लोग का रेजिस्टेंस, एक हम लोग का सपोर्ट मिल गया यहाँ पे। अब हम लोग टाइम फ्रेम जो है वो चेंज करेंगे, वन डे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये देखो आप वन डे टाइम फ्रेम पे आपका आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, ये एक जोन बनाया हुआ था इस जगह पे, आप देखो तो इस जोन को जैसे ही इसने ब्रेक किया, इस जोन का रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट आप निकालोगे तो इस तरीके से निकलेगा। मैं आपको बताता हूँ, ये एरिया आपका हो जाएगा, मैं छोटी सी लाइन बनाऊंगा, ये एरिया आपका हो जाएगा रेजिस्टेंस एंड ये एरिया आपका हो जाएगा सपोर्ट। तो यहाँ पे आप इस चीज़ को ड्रॉ कर लो एंड इसका मैं कलर रेड कर देता हूँ। अब देखो जैसे ही रेजिस्टेंस टूटा है आपको एक स्विंग के लिए यहाँ तक का टारगेट मिला एंड then ऊपर से जब ये नीचे आ रहा है तो अप्रॉक्स अप्रॉक्स कहीं ना कहीं आपको एक ट्रेंड लाइन भी इसमें देखने को मिल रही है। यहाँ से लेकर के इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। जितनी बार भी इस ट्रेंड लाइन पे मार्केट आया है उतनी बार यहाँ पे नीचे आया, देखो नीचे आया फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से टच किया फिर नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है, यानी कि फिर यहाँ पे आकर के फिर एक नया लो बनाएगा। और हर बार जितनी बार ये अपने ट्रेंड लाइन को टच कर रहा है उतनी बार एक नया लो आपको बनाने को आ, मतलब दिख रहा है। यहाँ पे देखो ये नया लो, ठीक है, उसके बाद जब ये पूरा हो गया उसके बाद ये नया लो टच करने के बाद नीचे आया नया लो एंड इसके बाद फिर से ये टच करके नीचे आएगा तो अप्रॉक्स अप्रॉक्स आपको ये टारगेट कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा, यानी कि 2620 के आसपास कहीं ना कहीं टारगेट होने का संभावना दिख रहा है यहाँ पे नीचे साइड के लिए। तो आप वेट करो कि यहाँ तक के लिए आप एक टारगेट नीचे से सपोर्ट जब ले रहा है तो ऊपर के लिए ये टारगेट ले सकते हो। इस तरीके से आप swing trading कर सकते हो। इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना तभी चीजें समझ में आएंगी। बेसिक समझो आपकी किस तरीके से swing trading होता है, तो इसी तरीके से swing trading होता है जिसमें आपको बस क्या करना होता है कि सपोर्ट पे आए तो बाई करना है एंड टारगेट पे आए तो आपको बुक करके निकल जाना है। और ये आपको वन वीक से लगाए आपको एक महीने दो महीने तक भी आप इसको होल्ड कर सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कैसा स्टॉक है, किस तरीके से वो काम करता है, तो उस तरीके से आप वहां पे प्रॉफिट निकाल सकते हो। चलो एक स्टॉक और हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, एक स्टॉक और देख लेते हैं, आईसीआईसी देख लेते हैं, आईसीआईसी बैंक हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आईसीआईसी बैंक लगा लेता हूँ, इसमें जो ड्राइंग्स है वो मैं डिलीट कर देता हूँ एंड यहाँ पे वन वीक के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे, थोड़ा सा कैंडल को रीसेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये एक जोन में है, मतलब एक रैली करते हुए ये जा रहा है, पूरा का पूरा ऊपर साइड में ये जा रहा है। कहाँ से, कोविड के बाद से ये रुका ही नहीं है, मतलब एक ट्रेंड में ये अभी तक चल रहा है। तो यहाँ पे जितनी बार भी इस ट्रेंड को ये फॉलो किया है उतनी बार आप देखोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन कहीं ना कहीं बना है, ठीक है। ध्यान से जब देखोगे ना तो ट्रेंड लाइन बनाना भी बहुत आसान है। इसका वीडियो में मैंने ऑलरेडी प्लेलिस्ट में डाल के रखा हुआ है, आप वहां से चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो। एंड यहाँ पे देखो जितनी बार भी इस ट्रेंड लाइन पे आया है उतनी बार नीचे, जितनी बार आया है उतनी बार नीचे, आप देखो जितनी बार आया है उतनी बार नीचे यहाँ पे हुआ है। तो आप देखो यहाँ पे देखो, ठीक है, एंड यहाँ पे देखो तो उतनी बार आप देखोगे तो उतनी बार ये नीचे ही आया है। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ही बेनिफिट रहेगा कि जब भी आप इसमें swing trading करो, यानी कि एक बाई करके यहाँ पे टारगेट का वेट करोगे तो यही आपकी लाइन जो होगी, ये टारगेट आपको यहाँ पे बहुत ही नॉर्मल सा टारगेट आपको दे सकती है। तो यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। एंड एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, जो आपका सपोर्ट रहेगा वो भी मैं आपको एक बार बना के यहाँ पे दिखा देता हूँ। सपोर्ट जो रहेगा वो भी आपका इसी तरीके से रहेगा, इस तरीके से। तो जितनी बार भी सपोर्ट पे आ रहा है उतनी बार ये सपोर्ट भी प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि जब मार्केट नीचे आ रहा है तो यहाँ पे ऊपर साइड का टारगेट, एंड जब फिर यहाँ पे रिवर्स करके फिर जब टच करके नीचे आ रहा है तो फिर से यहाँ से ऊपर साइड का टारगेट, ठीक है, फिर उसी लाइन पे फिर नीचे आ रहा है, फिर इस ये सपोर्ट आपका कहीं ना कहीं एक बेहतरीन सपोर्ट है जिसमें बार बार कैंडल यहाँ पे सपोर्ट लेकर के ऊपर जा रहा है, एंड then फिर से ये रेजिस्टेंस यहाँ पे फेस किया है, फिर से यहाँ पे नीचे साइड में इसी ट्रेंड लाइन तक आना चाहिए। ये ट्रेंड लाइन आपका होगा सपोर्ट, यानी कि ये ग्रीन कलर से डिनोट होगा एंड ये रेड से, तो ये आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रहेगा। इस, इस तरीके से आप swing trading कर सकते हो। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, किस तरीके से छोटे-छोटे टारगेट्स लेके आप यहाँ पे बुक कर सकते हो एंड किस तरीके से यहाँ पे रेजिस्टेंस सपोर्ट बना सकते हो। तो आप बेसिक बेसिक चीज़ें जब क्लियर करोगे ना तो आगे आने वाले समय में और अच्छे से आप इसको कर पाओगे। दोस्तों अभी आपने देखा किस तरीके से चार्ट पे आपको किस तरीके से शेयर को एनालाइज करना है, बेसिक एकदम मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताया। तो इस तरीके को आपको यूज करके आप नॉर्मली अपनी एनालिसिस कर सकते हो। बहुत ही बेसिक एनालिसिस है, इसको आप कर करके swing trading आप आसानी से कर सकते हो। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही कमाल का होने वाला है, वो होने वाला है आपका intraday trading. Intraday trading miss मत करिए, क्योंकि मैं उसमें आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा एंड किस तरीके से आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो, किस तरीके से उसमें आप नॉर्मल तरीके से आप एंट्री लेकर के पैसे बना सकते हो और क्या तरीका होता है, किस तरीके से मतलब चीज़ों को एनालाइज करनी होती है, वो सारी चीज़ें मैं उसमें बताने वाला हूँ। तो तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।